तो आज आपके सामने आप जैसे की देख सकते हैं आप सब की चाहिती रॉयल एंफिल्ड क्लासिक 350 अपने पीछे खड़ी हुई है तो इसका आज जैसे कि आप जानते हैं आज कल बहुत ट्रेंड में बाइक चल लाई है जो कि आप हम मैं खुदी इसको उन करता हूं तो सोचा हैं आपको कि जल्दी यली साज वीडियो खटम करनी है तो दोस्तों यह अपनी है रॉयल एंफिल्ड क्लासिक 350 तो आज से कंटेंड मैंने एकदम मलब जोरदार मैंने सोचा कि चलो बाइक सबकी चाहिती भाई रॉयल एंफिल्ड तो है बहुत इस टाइम पर बहुत कि हम लोग जो की इसकी मैं बात करूं थे मुझको अराउंड अठारा सो के आसवास मुझको पड़ी थी ज्यादा महेंगी भी नहीं इसकी मैं कलक्स एक वीडियो बनाऊंगा इसकी जो लाइट का थ्रो है ना वह बहुत गजब का है मतलब की अगर रात में आप चल लो फॉ प्लेजन दिखे क्योंकि इसके लाइट बहुत तेज है प्लस इसकी हाइवीम की बात के तो हाइवीम भी इसकी बहुत जोरदार है इसकी बात करते हैं इसके यहां के जो बल्ब होते अधर वाइक आप देखो तो उसमें आपको यह येलो मिलेंगे लेकिन मैंने इसको बहुत प्यारा लगता है मतलब इसमें जो छपरी पना होता है छपरी पने वाला इसमें आपको नहीं मिलेगा बाकि बात करते हैं लगाड की यह तो खैर अभी बाइक मैंने धुली नहीं तो थोड़ा सा गंदा हो चुका है लगाड अगर आप इसका देख लो लगाडी मु देखो यह देखो इदम बल की बाइक लग रही है पीछे से बस इसका गाड की वज़े से तो मजबूर भी बहुत है मुझको एक साल हो गया इस गाड को लगाए हुए अभी तक कि कोई इसमें शिकायत नहीं आई है बहुत अच्छा रिस्पांस दे रही है बाकी का ब्रेक लगाएंगे तो यलो हो जाएगी खड़ी रखेंगे यह वाइट रहेगी तो एक खासी दिसमें यह भी देख सकते हैं लाइट मलब जब ब्रेक लगाओगे तो सामने लग पर चल जाए कि हाँ गाड़ी रुक रही है तो अलएट हो जाएगा सामने वाला अब दूस तो इसका काम मुश्कों तुम्हें लगता है जादा कुछ है बठा कुछ जैसे खुराफाती लोग होते हैं जैसे कि आप जानते हो कि ब्रेक चलती गाड़े ब्रेक मार दिया या मतलब उनली लोग करते ही करते हैं तो उससे भी आपको यह बचाते है बाकी आप गिरोगे त वह तो आप कहीं भी ले सकते हो कि अब बोलने मैं आज सास अब डाउन हो रही है पता नहीं क्यों शाय ठंड है इस वज़े से तो बात करते हैं हम लोग यह वाले हैंडल बार की तो पहले एगनिशन आफ कर दे क्यूंकि बैटरी उतर जाएगी ठंड का टाइम है तो यह वा चाहूं तो इसका दूसर यूज मुझे अच्छा लगा वो था कि जब आप बाइक को सो पर चलाते हो डेड़ सो पर चलाते हो यह नब्व शाथ हो तो देखते हो गया आप बाइक हलकी सी वाइबरेट करती है तो जब से मैंने यह लगा है तो मुझको रखता है जब से हटवा दिये थे उसकी जगर मैंने छोटा से लगवाया था मुझे सिक्स्टी रुपीस के पेर मिल गए तो थोड़ा लुक में काफी अच्छा लग रही है यह देखो यह और इसली इंस्टॉल भी हो जाएगा इसमें जारा कुछ करना भी नहीं है अब मेन बात करते हम की बात करें अगर तो थोड़ा सा इसमें प्रॉब्लम आई थी तो यह आपको क्लियरली विजिबल होगा मैंने मैट ब्लैक करवाई थी एकदम बहुत अच्छी फिनिशिंग दी थी बट लास्ट में उसको यह थोड़ा खल गया था कि यह दो लाइनिंग दिखने लगी थी बाकी इसकी कॉस्टिंग बता दो मुझको यह 800 की पड़ी थी पूरी बाइक की जो की आगे हुई थी यह वाला एक पैनल था इस पे हुई थी और यह पीछे बैक पैनल पे हुई थी तो ठीक है रीजनेबल प्राइस था आप भी करवा सकते हो इसक्रेश वगरा से प्रोटे बाइक करवाई यह कारबन फाइबर चड़ाया हुआ है इस पे भी और यह आपका एयर फिल्टर का जहां पर लगता है तो यह वह लापोशन है तो यहां पर मैंने कारबन फाइबर इस पे इस पर रवाया हुआ है और उस साइड इसका प्राइज मैं जो पड़ा था वह अब दूसरी बात करते हैं एक्जास्ट की तो इसमें शॉर्ट कन एक्जास्ट मैंने लगवाया है जो कि मुझको 1200 का पड़ा था मार्किट में और कैटलिक कंवर्टर इसमें सब कुछ लगा हुआ है माइलेज की इसमें कोई इशू नहीं है थोड़ा सा 19-20 का इशू है बाकी लॉंग कैन एक्जास्ट आप लगवाऊगे तो माइलेज इसमें बहुत फर्क पड़ेगा शॉर्ट कैन लगवाईगे कोई फर्क नहीं पड़ेगा आवाज भी अच्छी देगा पॉप आप बहुत अच्छे मारता है तो जो कि मैं नोटीस करते हूँ पॉप आप इसके ब लिंकर आपको दिखाते हैं एक बार यह तो कंपनी फिटेट था इसमें कुछ बताने की जरुवत नहीं है बाकि मैंने हौन एक अलग से लगवाया हुआ था तो ज्यादा लाउट था तो उसको मैंने चेंज करवा दिया था तो अभी बाइक को स्टार्ट करते हैं और एक्स टो यह कुछ अपना लग का एक्ञार नोट था बाकी बाइक आप देख लो कि बहुत प्यारी सी ऐगदम मेरी प्यारी राजदुलारी बाकि इसमें जो बाइक का जो लुक इसने एन्हेंस किया है वो सिर्फ एक बाइक का ऐलॉई है बाइक के ऐलॉई ने बाइक को जान एकदम दे रखी हुई है इसमें जाएक से देखी रहो ऐलॉई जुरीम इसमें जो बहुत प्यारे लग रहे है बाइक पर यह देखो यह तो नो डाउट बाइक बहुत अच्छी है धाई लाग के हिसाब से बजट में रॉयल इंफिल्ड ने बहुत अच्छी बाइक निकाली है मज़ा आ गई मुझे एक साल हो चुका है तो एक्सपीरेंस मुझे बहुत अच्छा रहा इसका मैंने से बहु वीडियो अगर इंफर्मेटिव लगी हो तो वीडियो को लाइक करना कमेंट करना शेयर करना और बाकि हाँ एक चीज़ बताना भूल गया सीट कवर तो यह देखो सीट कवर मैंने अलग से लगवाई थे यह मुझे को 700 800 के आसपा सीट कवर पड़ गये थे जो की बहुती ज आम साथ बैठ लोगे बंब में आपकी कोई दिख्कत नहीं होगी तो खेर यह था पूरी बाइक अपनी ऐसी दिखती है एक बाद दिखा देते हैं यह देखो तो इसी के साथ वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं वीडियो को लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब करना और ब वीडियो जिस पर बनाऊंगा तो वह आपको मिलती रहे तिल देन बाबाइ टेक केर एंड लव यू ओल